हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में मैं, हम बात करने वाले हैं RRC group D के जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट हो चुके हैं और आज 17 अगस्त है। शिफ्ट वन और शिफ्ट सेकंड के एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके हैं। मैं आपके सामने कंप्लीट शिफ्ट फर्स्ट और शिफ्ट सेकंड के अंदर मैक्सिमम रियल प्रश्न, 100% रियल प्रश्न जो हैं जीके के, साइंस के, रीजनिंग के और मैथ के आपके सामने रखने वाला हूं। अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो आप मुझे अपने अटेम्प्ट जो हैं एग्ज़ाम के अंदर कितने आपने अटेम्प्ट किए हैं वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा। कंप्लीट एनालिसिस करने वाला हूं दोनों जो भी शिफ्ट हुई हैं, अभी तक दो शिफ्ट हुई हैं और दोनों का कंप्लीट एनालाइसिस करने वाला हूं। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, उसके लिए आप थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा, लेकिन कंप्लीट जानकारी जितने भी क्वेश्चन आए हैं मैं इसमें आपको सारी चीज़ें कवर करा दूंगा विद आंसर के साथ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं सबसे पहले group d आरआरसी का शिफ्ट फर्स्ट का एनालिसिस मैं आपको बताने वाला हूँ जीके का। तो जीके के अंदर जो सबसे पहला था कि एड्स की फुल फॉर्म आई थी जो आप सभी को पता होगी, acquired immuno deficiency syndrome. Periyar नदी जो होती है वो कहाँ से निकलती है? केरल से निकलती है। और इसके अंदर प्रथम पंचवर्षीय योजना के समय योजना आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। और 2021 के वर्ल्ड चैंपियन कुश्ती में रजत पदक रजत पदक जो था, सिल्वर मेडल जो था वो अंशु मलिक ने जीता था। जैन धर्म के अंदर जिन का अर्थ क्या होता है? तो जिन का अर्थ जो है विजेता होता है। अगर मैं बात करता हूँ छठे सवाल के अंदर तो पहली बार उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रीय आय की गणना किसने की थी? तो सी एस ओ केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ने की थी। ये जब जो भी सवाल हैं नॉर्मल सवाल हैं, अभी तक कोई भी ऐसा सवाल इसके अंदर जीके के अंदर नहीं आया। हाँ, एक दो सवाल तो आते ही हैं, लेकिन ज़्यादा डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम अभी तक नहीं देखने के लिए मिला है दोनों शिफ्ट में। इसके अंदर आपको गलत बताना था कौन सा इसके अंदर गलत है, इस तरीके के टाइप के सवाल आ रहे हैं। आठवां जो सवाल था, उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन किस जगह पाए जाते हैं? तो ये आपके चार ऑप्शन थे वहाँ पर, जहाँ भी ये पाए जाते होंगे आप वहाँ पर उसको सही टिक कीजिए। अगर आपने एग्जाम दिया है तो इसका आप सही जवाब बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। चोक लाऊ त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो ऑप्शन ये थे आपके। आपने अगर इसको सही किया है तो आप यह जवाब जानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जो है रिप्लाई कर सकते हैं। जिन महिलाओं ये एक योजना के बारे में आया था। जिन महिलाओं ने पढ़ना, पढ़ाई छोड़ दी है उसके लिए इंडिया और यूनेस्को ने कौन सी मिलकर योजना चलाई है उसके बारे में आया था। इसके ऑप्शन नहीं मिल पाए हैं। इलेवेंथ सवाल जो है, मांग बढ़ती है तो उसका ग्राफ कैसा होता है, तो ऑप्शन में ग्राफ कैसे थे वो ये पूछा गया होगा कि बढ़ती है, बढ़ती है कि घटती है कि सेम रहती है, ये सब आपसे इसके अंदर ऑप्शन में होगा। अगर ट्वेल्थ सवाल की बात करता हूँ, इनमें से कौन सा, इसमें से कौन सा ठीक है, तो ये इस तरीके के ऑप्शन थे कि पूर्वी पश्चिमी देशांतर कहाँ पर है। नमक कानून के ऊपर जो गांधी जी से जो रिलेटेड है एक ना एक सवाल हमेशा आता है और इस बार भी आया है। नमक कानून तोड़ने के लिए 1930 में कौन सा आंदोलन हुआ था। अब देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन और दांडी ये सब जो हैं 1930 में हुए थे, तो आपने कौन सा लगाया है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अनंत नागेश्वर राव ने पहली इकोनॉमिक मुख्य सलाहकार कौन थे, यानी कि इनसे पहले जो थे वो कौन थे, तो इनसे पहले थे कृष्ण मूर्ति। अगर मैं बात करता हूँ पंद्रहवें सवाल की, तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार को मेजर ध्यानचंद नाम से कब बनाया गया, कब बदला गया, तो वो 2021 में बदला गया है। ये सब आपने सही किया होगा। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड के। नेक्स्ट स्लाइड के अंदर ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो लोकपाल है इस अब कौन बनाएगा, तो प्रदीप कुमार बना है। साइंस से अगर मैं बात करता हूँ तो बैलेंस इक्वेशन, यानी कि इक्वेशन को बैलेंस करने से लगभग दो से तीन सवाल आपके आए हैं। अगर आपको बैलेंस इक्वेशन करना नहीं आता तो आप उसको सीख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आने वाली शिफ्टों में बैलेंस इक्वेशन के सवाल जो हैं आ सकते हैं। अगर मैं बात करता हूँ साइंस से, तो प्रकाश संश्लेषण की जो इक्वेशन है उसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पर आया था कि उसको बैलेंस कैसे किया जाता है और उसको बैलेंस जो करेंगे तो सही ऑप्शन क्या होगा। एड्स की फुल फॉर्म मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। न्यूलैंड्स पीरियोडिक टेबल के पहले और अंतिम एलिमेंट कौन से हैं, तो पहला हाइड्रोजन और अंतिम थोरियम है। अगर मैं बात करता हूँ चौथे सवाल की तरफ, तो फोटोग्राफी में कौन सा एलिमेंट आपका यूज किया जाता है, तो सिल्वर ब्रोमाइड। ये आपने मिक्सचर वाला जो चैप्टर होगा जहाँ पे आप जिंक और कॉपर को जोड़कर कुछ बनाते थे, या फिर उसी के साथ टाइट्रिक अम्ल कहाँ होता है, एसिटिक अम्ल किसके डंक में पाया जाता है, वहाँ पर आपने ये सब पढ़ा होगा। पानी जमीन के अंदर किस प्रक्रिया से जाता है, तो इनफिल्ट्रेशन के कारण पानी जमीन के अंदर जो है पहुँच जाता है। रासायनिक अभिक्रिया को बैलेंस करने के ऊपर मैंने आपको पहले बता दिया है कि दो से तीन सवाल आपके आए थे।
जिप्सम को गर्म करने पर क्या मिलता है, ये भी एक सवाल था और ये बहुत ही सिंपल सवाल था। प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलता है, आप सभी ने इस ठीक कर दिया होगा। फ्यूज तार की प्रॉपर्टी क्या है, फ्यूज तार क्या काम करता है, तो इसका जो गलनांक होता है वो उच्च होता है, इसका सही जवाब था। और विद्युत बल्ब का फिलामेंट पतला और लंबा क्यों होता है, ताकि उसका जो प्रतिरोध है यानी कि जो उसका रेजिस्टेंस है वो उच्च हो सके। वहीं ओम के नियम के बारे में भी आया था, जो V is equal to I R आपका ओम का नियम है। वहीं अगर बात करते हैं गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण इनमें से उसके बारे में पूछा गया था कि इनकी क्या प्रॉपर्टी हो सकती है क्या नहीं हो सकती। फिर नेक्स्ट सवाल जो था, लीवर से क्या पाचन होता है, इसके ऑप्शन नहीं मिल पाए हैं। पर्यावरण को स्वच्छ बनाने का काम कौन करता है, तो ये पर्यावरण को शैवाल और लाइकेन जो है स्वस्थ बनाती है। जहाँ पर भी ज़्यादा पोल्यूशन या प्रदूषण होता है वहाँ पर लाइकेन, शैवाल ये सब नहीं पाई जाती। ऑक्सीजन किसके लिए आवश्यक है, तो ये ऑप्शन थे ग्लूकोज, लैक्टिक एसिड। आपने जो भी इसका सही जवाब लगाया कमेंट बॉक्स में आप मुझे आंसर बता सकते हैं। लास्ट जो सोलहवां सवाल था, विद्युत मोटर के, विद्युत मोटर में जो धारा होती है उसको उल्टा कौन करता है, तो कम्यूटेटर जो है उसकी धारा को उल्टा कर देता है। और इसके अंदर ये जो लास्ट सवाल है मैच द फॉलोइंग आया था, इसके अंदर लिखा हुआ था कॉन्डोम के बारे में और आपका कॉपर टी के बारे में, ये सबको सही मिलान करके आपको बताना था कि कौन सा ऑप्शन इसमें सही है। फर्स्ट शिफ्ट के अंदर एक सवाल जो है आपका वो आपतित कोण और परावर्तित कोण के लिए भी आया था, उसमें अंदर एंगल्स दिए हुए थे आपके, तो आपने जो भी इसका आंसर लगाया कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। साइंस के इतने ही मैक्सिमम रियल प्रश्न मेरे पास आ पाए हैं। अगर मैथ की बात करते हैं तो मैथ काफ़ी इजी था। मैथ के अंदर नंबर सिस्टम से दो सवाल, एचसीएम से, एचसीएफ से आपका एक सवाल, सिंप्लीफिकेशन से तीन सवाल, टाइम एंड वर्क से आपका इस तरीके का आया था कि ए एक काम को इतने दिन में करता है, बी एक काम को इतने दिन में करता है, तो दोनों मिलकर कितने दिन में कर लेंगे। वहीं अगर बात करता हूँ टाइम एंड ट्रेन से एक सवाल आया था, एस आई सी आई से आपका एक सवाल, प्रॉफिट एंड लॉस से दो सवाल, अलजेब्रा से आपके दो सवाल आए थे और प्रॉफिट परसेंटेज से आपके दो सवाल आए थे। मेंसुरेशन से आपके क्यूब्स के ऊपर एक सवाल आया था, यानी कि जिसे आप घन बोलते हैं उस पर आपका एक सवाल आया था। और ज्योमेट्री से आपके दो से तीन सवाल थे, आयु से आपके दो सवाल थे। ट्रिग्नोमेट्री से आपका बहुत ही सिंपल सवाल आया था कि साइन को, साइन थीटा को कोस थीटा में बदलना था या फिर साइन थीटा को टेन थीटा में या कोट थीटा में बदलना था, कुछ इस तरीके का सवाल आया था।
एवरेज के एक से दो सवाल आए हैं और डीआई के आपके दो सवाल आए हैं। वहीं बात करता हूँ अगर रीजनिंग की, तो रीजनिंग के अंदर जो पजल और सिटिंग अरेंजमेंट है उसका जो रेशो था काफ़ी ज़्यादा था, चार से पाँच सवाल आपके पजल और सिटिंग अरेंजमेंट से पूछे गए थे। कथन एंड निष्कर्ष से आपके एक से दो सवाल, सिलोलिज्म से दो सवाल, कोडिंग एंड डिकोडिंग से आपके चार सवाल, सिटिंग अरेंजमेंट से दो और पजल से दो, यानी कि टोटल चार सवाल आपके पूछे गए हैं। डायरेक्शन के बहुत ज़्यादा सवाल हैं, तीन से चार सवाल। क्लॉक से एक सवाल पूछा गया था कि आठ बज के पैंतालीस मिनट का क्या एंगल बनता है, कुछ इस तरीके का सवाल था क्लॉक से। और एनालॉजी से आपके दो सवाल थे। और अगर सीरीज़ की बात की जाए तो सीरीज़ से दो से तीन, अल्फ़ाबेटिक कोडिंग जैसे कि मैं बोल दूँ मैंगो को एम एन जी ओ को एप्पल लिखते हैं तो इसको क्या लिखेंगे, इस तरीके के कुछ सवाल थे। ब्लड रिलेशन से आपका एक सवाल। और इनइक्वलिटी, इनइक्वलिटी होती है जहाँ पर ऐसे कुछ साइन लगे होते हैं, सॉरी सी और यहाँ पर डी, इस तरीके की जो है इसको इनइक्वलिटी बोलते हैं। इसका एक सवाल आया था। ये जनरल बैंक का टॉपिक है लेकिन ये अब हर एग्जाम में पूछा जाने लगा है। वेन डायग्राम से आपका एक सवाल था जो कि काफ़ी सिंपल था। अब हम बात करते हैं सेकंड शिफ्ट की। फर्स्ट शिफ्ट के अंदर जो लोगों के अटेम्प्ट रहे हैं वो 80 प्लस अटेम्प्ट रहे हैं, कुछ के कुछ के 70 प्लस अटेम्प्ट रहे हैं, तो काफ़ी अच्छे अटेम्प्ट रहे हैं फर्स्ट शिफ्ट के अंदर। अगर हम सेकंड शिफ्ट की बात करते हैं तो जीके के सवाल जो हैं क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ। आर्टिकल से रिलेटेड आपका एक सवाल आया था और बसवराज मुंबई द्वारा एक योजना शुरू की गई थी, यानी कि योजना से एक सवाल आया था जिसका आंसर जो है कर्नाटक था। कि किस सीएम, किस राज्य के सीएम ने स्टार्ट की थी। दूषित जल से कौन सा रोग फैलता है, तो इसके अंदर ये टाइफाइड, पीलिया टाइ और डायरिया वगैरह थे, तो इसका ऑप्शन आपका डायरिया हो जाएगा। 2022 के आंकड़ों के अनुसार सबसे ज़्यादा बेरोजगारी किस राज्य में है, तो राजस्थान, हरियाणा, यूपी, पंजाब में था, तो इसका सही आंसर जो है हरियाणा हो जाएगा। अमरकंटक पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है, तो अमरकंटक से आपकी नर्मदा नदी निकलती है। ये आपने बहुत बार सुना भी होगा और ये बहुत से एग्जामों में आ भी चुका है ये सवाल। एच डी I index 2022 में इंडिया की जो रैंक है वो कितनी है, ये एग्जाम में आपका सवाल आया था, तो 131 जो है इंडिया की रैंक है वहाँ पर। अगर इंडिया म्यूजियम एक्ट कब लागू हुआ, भारतीय संग्रहालय अधिनियम जो है 1910 में लागू हुआ था। आर्टिकल से एक और सवाल है इसके सेकंड शिफ्ट के अंदर देखने के लिए मिला है कि 279 ए किस से संबंधित है, तो जीएसटी से संबंधित है। अगर मैं बात करता हूँ मानसीन राम किस पहाड़ी की तरह है, तो खासी पहाड़ी की तरह है।
नवरोज त्यौहार किसके द्वारा मनाया जाता है? तो ये आपने स्कूलों में भी पढ़ा होगा, पारसियों द्वारा नवरोज त्यौहार जो है मनाया जाता है। फोकल लेंथ, फोकल लेंथ कैसे निकालते हैं, ये आपने जब भी साइंस की किताब खोली होगी और लेंस वगैरह के चैप्टर में गए होंगे तो फोकल लेंथ पहले ही लिखा होता है कि आर बाई टू होता है, यानी कि रेडियस का, रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है, रेडियस का आधा होता है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस से भी सवाल था, यानी करंट वाले से दो रेजिस्टेंस को सीरीज में जोड़ रखा था या पैरेलल में जोड़ रखा था, तो उसका जो है सॉल्यूशन बताना था। वहीं अगर बात करते हैं सोडियम कार्बोनेट का पानी के साथ रिएक्शन किस तरीके का होता है, ये आप देख सकते हैं कि जो केमिस्ट्री से जो सवाल आए हैं वो रिएक्शन से रिलेटेड है, या फिर बैलेंस करो इक्वेशन को, या फिर क्या रिएक्शन आपका हो सकता है। तो आने वाली शिफ्ट के अंदर आप केमिस्ट्री को अगर रिवाइज करें तो आप रिएक्शन पर भी ध्यान रखेंगे क्या इसका रिएक्शन बनता है। Poverty of un British rule in India founded by, ये जो पॉवर्टी है ये रूल जो है किसने फाउंड किया है? तो दादा भाई नौरोजी ने ये जो है फाउंड किया था। 2021 का द्रोणाचार्य पुरस्कार किन दो को मिला है? तो संध्या, संध्या और गुरंग को मिला है ये। हाइड्रोजन परियोजना मध्य प्रदेश के किस जिले में शुरू की गई है? तो गुना जिले में जो है हाइड्रोजन परियोजना मध्य प्रदेश के जिले में शुरू की गई है। अगर मैं बात करता हूँ बाल अवस्था 18 सवाल की, तो बाल अवस्था के लैंगिक परिवर्तनों के बारे में एक सवाल था इसके अंदर। और फ्लेमिंग के नियम, यानी कि फ्लेमिंग के दो हाथ के नियम है, एक बाएं हाथ का नियम है और एक दाएं हाथ का नियम है, तो उससे रिलेटेड एक सवाल यहाँ पर पूछा गया था। संघाई हिरण कहाँ पर पाए जाता है? तो ये मणिपुर में पाया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, जिन भी सवाल के मैं आंसर नहीं बता पा रहा हूँ तो उसके जो ऑप्शंस हैं वो मेरे पास नहीं आ पाए हैं, इस वजह से मैं जो है आंसर नहीं बता पा रहा हूँ। अगर आपको उनके आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर रिप्लाई कर सकते हैं। सेल मेम्ब्रेन क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन क्या होता है और इसके कार्य क्या हैं, इस पर एक सवाल आपसे पूछा गया था सेकंड शिफ्ट के अंदर। पोल और फोकस के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है, इस तरीके से आपका होता है, ये आपका यहाँ पर फोकस हो जाता है एफ, ये आपका पो, पोल हो जाता है, तो इस दूरी को क्या कहा जाता है ये पूछा गया था। हाजी अली की दर्रा दर्राह दरगाह कहाँ पर है? तो ये मुंबई यानी कि महाराष्ट्र में हाजी अली की दरगाह, ये आपने मोनूमेंट्स वाले चैप्टर में पढ़ा होगा।
भाषा से एक क्वेश्चन, यानी कि भाषा से एक सवाल आया था कि कौन से राज्य की कौन सी भाषा होती है, केरल की, कन्नड़, मेघालय की क्या, तो इसको आपको मिलान करना था या सही बताना था, इसके बारे में पता नहीं है, पर भाषा से एक सवाल आपका आया था। लीवर से क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में भी आया था और लीवर से फिर क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट में भी आया। फर्स्ट शिफ्ट में आया था कि लीवर किसका पाचन करता है, सेकंड शिफ्ट में जो क्वेश्चन है वो पता नहीं चल पाया है। अगर बात करता हूँ सत्ताईसवें सवाल की, तो बुझा हुआ चूने में ऑक्सीजन मिलाने से क्या होता है? तो आप सबको पता है कि बुझे हुए चूने में अगर ऑक्सीजन मिला देते हैं आप तो क्या बन जाता है, वो आपको यहाँ पर टिक करना था। पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट किस राज्य में शुरू किया गया? तो ये केरल राज्य में आपका शुरू किया गया है। पौधे गैस कैसे एक्सचेंज करते हैं? पौधे गैस कैसे एक्सचेंज करते हैं, वहाँ पर उसकी जो प्रक्रिया उनके नाम लिखे हुए थे। आपको अगर सही ऑप्शन पता है तो ऑप्शन कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा। वहीं अगर बात करते हैं सेकंड शिफ्ट की मैथ के बारे में, तो मैथ जो है दोनों ही शिफ्ट में सिंपल ही आई है। सेकंड शिफ्ट की मैथ के अंदर नंबर सिस्टम के दो सवाल, S C F S C F का एक, बोर्ड मास के तीन से चार, एस आई का एक, प्रॉफिट एंड लॉस का दो, पार्टनरशिप के एक, अलजेब्रा का एक, ज्योमेट्री के दो से तीन सवाल फर्स्ट शिफ्ट में भी आए थे और सेकंड शिफ्ट में भी आए हैं। परसेंटेज के आपके दो सवाल आए हैं, मीडियन मीन मीडियन मोड से एक सवाल और डीआई का यहाँ एक सवाल ज़्यादा हो गया, यानी कि तीन सवाल आए हैं। टाइम स्पीड डिस्टेंस ट्रेन से आपके दो सवाल थे, टाइम और वर्क से आपका सेकंड शिफ्ट में कोई भी सवाल नहीं आया था। रेशो एंड प्रपोर्शन से एक सवाल और ट्रिग्नोमेट्री से आपका एक सवाल बना था सेकंड शिफ्ट के अंदर। रीजनिंग की अगर बात करते हैं तो रीजनिंग में कथन एंड निष्कर्ष से तीन से चार सवाल, सिलोलिज्म से दो से तीन, सिटिंग अरेंजमेंट से वही आपका तीन से चार सवाल, पजल से आपके दो से तीन सवाल और डायरेक्शन से अगर बात करते हैं तो डायरेक्शन से भी आपके तीन सवाल सेकंड शिफ्ट के अंदर देखने के लिए मिले थे। एनालॉजी के अंदर दो सवाल, सीरीज के अंदर दो से तीन सवाल, कोडिंग डिकोडिंग तीन से चार, कैलेंडर से एक सवाल पहले भी आया था फर्स्ट शिफ्ट के अंदर और इनइक्वलिटी से फर्स्ट शिफ्ट के अंदर एक सवाल आया था, लेकिन सेकंड शिफ्ट में दो सवाल आए थे। क्लॉक से फर्स्ट शिफ्ट में सवाल आया था लेकिन सेकंड शिफ्ट में सवाल नहीं आया। अगर बात करते हैं मैथमेटिक ऑपरेशन की, यानी कि जो आपके ऑपरेशंस होते हैं मैथमेटिक्स के अंदर, उससे दो सवाल आए थे। मैंने जो है आपको सारी ही शिफ्ट के, जितनी भी शिफ्ट अभी तक हुई हैं, सत्रह अगस्त को दो शिफ्ट हुई हैं, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट, दोनों का कंप्लीट एनालिसिस जो है दे दिया है। आशा करता हूं कि आप सबको समझ आ गया होगा कि किस तरीके का पेपर आ रहा है और किस तरीके की आगे हमें तैयारी करनी है। अगर अपकमिंग शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम है तो और आप रिव्यू चाहते हैं एग्ज़ाम के, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रिव्यू के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।